Report writing school magazine या न्यूज़पेपर के लिए दो पर्पज़ में की जाती है। किसी इवेंट जैसे कोई celebration, workshop, seminar, competition, exhibition आदि के ऑर्गेनाइज होने के बाद, या किसी इंसिडेंट जैसे कोई accident, natural disaster, earthquake, flood, aeroplane hijack, terrorist attack के सडनली होने के बाद। इवेंट को वेल प्लान करके ऑर्गेनाइज किया जाता है, जबकि इंसिडेंट सडनली ऑक्योर्ड होता है। Now we talk about format of report writing. सबसे पहले नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन, नेक्स्ट टाइटल और हेडिंग बिल्कुल सेंटर में, नेक्स्ट लाइन में रिपोर्टेड बाय कि जो रिपोर्ट प्रिपेयर की है उसको किसने प्रिपेयर किया है। अगर क्वेश्चन में नेम मेंशन है तो नेम राइट करते हैं और अगर नहीं मेंशन है तो स्टाफ रिपोर्टर इस तरह से लिख देते हैं। जो Report Writing है वो तीन पैराग्राफ में कंप्लीट की जाती है। बहुत ही ईजी स्टेप्स हैं। सबसे जो पहला पैराग्राफ है उसको ओपनिंग पैराग्राफ या इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ कहा जाता है। लेफ्ट हैंड से डेट और प्लेस से स्टार्ट करते हैं और जो भी हमारी इवेंट है वो क्या है या जो इंसिडेंट है वो क्या है, ओनली टू लाइंस और ज़्यादा है तो थ्री लाइंस तक हम इस ओपनिंग पैराग्राफ को राइट करते हैं। सेकंड पैराग्राफ डिस्क्रिप्टिव या इंफॉर्मेटिव पैराग्राफ, इसमें जो इवेंट है या जो इंसिडेंट है उसको डिस्क्राइब किया जाता है। लास्ट पैराग्राफ कंक्लूडिंग पैराग्राफ, इसको हम बाइंड अप भी कह सकते हैं कि जो पूरा हमारा हमने रिपोर्ट प्रिपेयर की है उसको यहाँ हमें एक कंक्लूजन देना होता है या उसको हमें बाइंड अप करना होता है। Now easy tips for report writing. Report past tense या पैसिव फॉर्म में राइट की जाती है।
टॉपिक से रेलिवेंट डिटेल्स ही इंक्लूड करें। टाइटल या हेडिंग आई कैचे हो, वह टॉपिक को जस्टिफाई करे, ज़्यादा लेंदी नहीं होना चाहिए। इफ़ेक्टिव वर्ड्स, सिंपल सेंटेंसेस व कोटेशंस का यूज़ करें। वेल कंस्ट्रक्टेड बाइंड अप करें। वर्ड लिमिट्स का ध्यान रखें। डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ राइट करने से पहले माइंड मैप करना ज़रूर सीखें। माइंड मैप कैसे किया जाता है आगे हम वीडियो में सीखेंगे, जो किसी भी Report Writing को बहुत इजी बनाता है और आपको दिलाता है 100% marks. So here is a practice question for you. Read it carefully. You are Prince Pawar, Anam Ansari of class 12th. Your school, Godwin Public School, Surat, recently celebrated Republic Day. Write a report of this celebration for your school magazine. आप प्रिंस पवार या अनम अंसारी हैं क्लास ट्वेल्थ के। आपका पब्लिक स्कूल है गॉडविन पब्लिक स्कूल सूरत। वहाँ रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन हुआ है। उस सेलिब्रेशन को के लिए आपको एक रिपोर्ट प्रिपेयर करनी है अपनी स्कूल मैगज़ीन के लिए। जैसा कि ये सेलिब्रेशन है और ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूँ, अगर कोई सेलिब्रेशन है तो वो किसमें आता है, इवेंट में आता है या इंसिडेंट में आता है। So it is in event. Event में आता है तो वो हम वेल प्लान करते हैं। जैसा कि आपके स्कूल में भी रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन हुआ होगा तो उस सेलिब्रेशन में हम क्या-क्या करते हैं वो सब आपने देखा होगा। और जो कि ऑलरेडी बताया गया है कि जो भी रिपोर्ट राइट की जाती है वो पास्ट टेंस में राइट की जाती है। इट मीन्स इवेंट या इंसिडेंट के होने के बाद। तो बच्चा पार्टी, अब इसको हम पहले माइंड मैप करना सीखेंगे, कैसे हम रिपब्लिक डे पर क्या-क्या चीज़ें हम सेलिब्रेशन में करते हैं उसका एक माइंड मैप करते हैं। और माइंड मैप के जो हम वहाँ हमें माइंड मैप करने के बाद हम सीखेंगे उन्हीं को हम सेंटेंसेस में फ्रेम कर लेते हैं, जिससे हम एक अच्छी Report Writing करना सीख सकते हैं। अब माइंड मैपिंग करना सीखते हैं। माइंड मैपिंग मीन्स जो भी इवेंट जिसको आपने ऑर्गेनाइज किया है उससे रेलिवेंट जो मेन पॉइंट्स हैं, जो जो एक्टिविटीज़ उस सेलिब्रेशन में, उस कंपटीशन में, सेमिनार में, वर्कशॉप में, जिसमें भी हम करते हैं, उससे रेलिवेंट जो मेन पॉइंट्स हैं उनको हम एक सीक्वेंस में राइट करते हैं। उनके बाद उन मेन पॉइंट्स को सेंटेंस में फ्रेम अप कर लिया जाता है। क्योंकि यह क्वेश्चन रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर बेस्ड है, तो रिपब्लिक डे पर कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें एक सीक्वेंस में हम रख लेते हैं। उसके बाद हम उन्हें एज पर फॉर्मेट अपने सेंटेंसेस में फ्रेम अप करते हैं।
सो रिपब्लिक डे पर हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं flag hoisting, march past, national anthem, flag song, slogans, some cultural activities, some games, speech, principal and chief guest, awards और prizes, vote of thanks by the school principal and sweet distribution. So बच्चा पार्टी, ऊपर बताए गए फॉर्मेट और माइंड मैपिंग के अकॉर्डिंग आप एक अच्छी Report Writing करना सीख सकते हैं। जैसा कि रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन की रिपोर्ट राइट मैंने आपके लिए कर दी है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, अपनी नोटबुक में राइट करें, अच्छे से रीड आउट करें और समझें कि कैसे माइंड मैपिंग के बाद उन मेन पॉइंट्स को सेंटेंस में फ्रेम अप किया गया है और तीन पैराग्राफ में इस रिपोर्ट को कंप्लीट किया गया है। इसी तरह आप किसी भी इंसिडेंट और इवेंट की रिपोर्ट प्रिपेयर कर सकते हैं माइंड मैप और ऊपर बताए गए फॉर्मेट के अकॉर्डिंग।